सस्क्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबा कर नोटिफिकेशन जरूर लीजे नमस्कार दोस्तों आप लोगों को बच्छी तो याद होगी 16 साल की जिसने यूएनों में जाके ललका रहा था पूरी दुनिया को ग्रेटा थैनबर्ग ग्रेटा ने लगभक आशूओं में भीगे हुए अपने गालों से जो आशू जहर रहे थे उस समय कहा कि आप लोगों ने मुझे धोखा दिया है ये दुनिया मुझे धोखा दी है हम युवाओं को अपने भविस्थ के सपने भी नहीं देख सकते क्योंकि आप लोगों ने चीट किया है गलत विस्वास दिया है और गलत विस्वास फरेब के जरी है आप लोगों ने अपनी जिन्दगी तो सुधार ली हम युवकों की जिन्दगी बरबात करें आज हम सपने भी नहीं देख सकते हमारे सपने तोड़ने वाले आप हैं पैसे हुई ये सब करने की, how dare you, और ये पूरी दुनिया के अख़वारों में, टेलिवीजन में, सोशल मीडिया में, सब को चौका दिया, ये बच्ची नोबल प्राइस के लिए नॉमिनेट की गई है, ग्रेटा, तुम्हारे सपने मैंने नहीं तोड़े, तुम्हारे सपने तुम्हारे बाप ने तोड़े, तुम्हारे दादा ने तोड़े, तुम्हारे परदादा ने तोड़े, तुम्हारे पुछली पुष्टों ने तोड़े हैं, बेटे इसका आरोप हमारे उपर न हैं मैंने नहीं तोड़े हैं आपको बताएं ये इन्विराउन्मेंट को लेके काफी हो हला हुगा 2018 में मोदी जी को चैंपियन अफ दी कॉज कहा गया और UNEP ने कहा जो इन्विराउन्मेंट का प्रोग्राम UNO का है उसमें कहा गया था अच्छी बात है हमें इन्विराउन्मेंट के प्रती सजग होना थी और जिसमें बैटरी यूज हुआ था सेल यूज हुए थे ये बताने के लिए कि साब देखिए कितना पर्यावरान के प्रती चिंतित है सब लोग कि वो अपने यहाँ स्वीडन से समुद्र पार करके अटलांटिक पार करके जब वो अमेरिका पहुंची थी तो उसने यही बताया कि चीट आप लोग उने किया है और जिस वो सोलर पावर्ट जहाज से आई थी उसमें आपको अंदाजा है कि कितनी बिजली लगी होगी उसके सेल्स को इनरजाइस करने के लिए यह दुनिया को नहीं बालू हम सब लोग बड़े अफसोस में हैं कि ग्रेटा ने यह क्या कह दिया हमें कोई हक नहीं है अपने बच्चों को उनका भविश्य खराब करने का लेकिन क्या भारत कर रहा है यह क्या यह गरीब मुल्क कर रहे हैं क्या यह पाकिस्तान कर रहा है बंगलादेश कर रहा है साउथ एशिया कर रहा है जी नहीं खुद स्वीडन का इस समय पर कैपिटा कार्बन एमीशन जिस देश से वो बच्ची आई थी उसका 14.7 है आप ज़रा सोचें ग्रेटा को किस ने धोखा दिया और जब से और द्योगे करांती हुई है तब से लेके आज तट जो पूरा का पूरा इन्विरान्मेंट खराब हुआ है उसका श्रे पस्चमी दुनिया को जाता है जिसने 98 परसेंट इस परियावरान को खराब किया है तो कि दोशी कौन हुआ आज भी दोशी कौन है आप ज़रा आख ले देखें भारत सिर्फ प्रती व्यक्ति कार्बन एमिशन 1.7 मेट्रिक टन है जबकि स्वीडन का जिस जहां से ग्रेटा आई थी उसका 14.7 है बांगलादेश का 0.5 परसेंट है 0.5 मिलियन टन है भारत से भी एक पिहाई से कम पाकिस्तान का 0.9 मेट्रिक टन है कौन गलत है इसमें से आप ताजूब करेंगे कतर दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन एमिटर है सबसे ज़्यादा कार्बन गैस उसके आँ से निकलती है और कैसे निकलती है क्योंकि वो जब एनरजी लेता है तो वो फॉसिल फ्यूल से लेता है इसकी वज़े से सबसे ज़्यादा कातर करता है और उसकी तादात कितनी है? प्रति व्यक्ति उसके एहां 43.09 मेट्रिक टन होता है भारत से करीब 30 गुना ज़्यादा क्या कतर ने कभी ये वकालत की है अमेरिका को लीजी आप 16.5 मेट्रिक टन है और अमेरिका जब पेरिस कॉन्फरेंस हो रहा था तो इस कॉन्फरेंस से ही बाहर हो गया का नहीं मैं नहीं रहूंगा इसमें क्या किसी ने कुछ कहा हम किन किन मुद्दों पे अचानक भी फर जाते हैं और अपनी पॉलिसी बदलने लगते हैं आप गोर करें अस्ट्रिलिया 15.4 मेट्रिक टन प्रती व्यक्ती इमिशन करता है कार्बन का कभी किसी ने कहा है भारत के 1.7 पर सब की नज़र है भारत की प्रती व्यक्ती इमिशन 1.7 पुक्ती शर्थ है परे साल अगरा कयामत वर्पा हो गई है हिंदुस्तान वगएरा सब कुछ गरबल कर रहे हैं लेकिन अब भारत की वरक्स देख लीजिए जर्मनी 8.9 मिट्रिक टन कर रहा है किसी ने कभी कुछ कहा है और फिर आज भी अंतर रास्ट्री और एवरेज का हम 40% हैं प्रती व्यक्ती के हिसाब से हमारी आबादी जाता है हमारी आबादी जाता है लिहाजा हम जो कंजम्शन करते हैं क्या वज़ा है कि एक व्यक्ती अगर वहाँ पे कार्बन एमिशन अमेरिका में 16.9 कर रहा है Sweden में 14.7 कर रहा है कतर में क्योंकि बहुत संपन माना जाता है अगर कतर में वह 43% कर रहा है तो गलती कहां पे है अब आते हैं हम हम कैसे कोल इनर्जी छोड़ दे सबसे सस्ती अभी भी कोल इनर्जी हमारी सस्ती है हमारे पास अभी भी करीब 324 बिलियन टन हमारे पास कोईला जमीन के अंदर पड़ा हुआ है हम कैसे ही इसको इसको इस्तेमाल ना करें इसलिए कि विदेश कह रहा है इसलिए पश्चिमी देश कह रहे है हमने तो भी कोईला अपना शुरू ही नहीं किया दोहन करना लेका लेकिन क्या वो पॉस्बिल हो पा रहा है क्योंकि कोल इंडिया निकम्मी पड़ी हुई है कोल इंडिया कोई काम नहीं करती है और अब गर्वर्मेंट जो पॉलिसी बदली है वो और खातरनाक है पहले था कि सिर्फ सीमेंट और स्टील के प्लांट्स केप्टिब पावर प्लांट लगा सकते हैं उसके लिए उन्हों कोल का पर्मिशन दिया जाता था आज गर्वर्मेंट ते बिलकुल खोल दिया है कोई भी चाय कोईला ले जाए कितना भी ले जाए अब आप जानते हैं महाँ पे कोल माफिया होते हैं रैकेट होता है और उस रैकेट में वाशरी से च्छेद बढ़े कर देते हैं तो सारा कोला नीचे से वाशरी से दूल के दूसरे रास्ते से निकल जाता है मूल कोईरे का आखला बहुत कम दिखाय जाते हैं ये कमाल कोल माफिया का है जो बहुत बड़े अपराधी है और उनसे कोई भी लड़ने की हिमत नहीं करता भारा सरकार ने खुला कर दिया है इसके अलावा 100% FDII इसमें अलाव कर दिया है दो हजार 1971 पर जब यह तसवर किया गया कि नहीं कोई इंडिया का हम प्रॉपर माइनिंग नहीं कर पारे एक्स्प्रोरेशन नहीं कर पा रहे हैं तो कोल इंडिया बनाए गया लेकिन वही धाक के तिन पाथ पाद्या नहीं कर पाया आज हमें कोई दिक्कत नहीं है कि आप रिनिवेबल इनर्जी लखें लेकिन उसकी इनिशियल कास्ट देखें उसमें जो इंस्टालेशन कास्ट लगती है वो देखें और तब आप समझेंगे कि अगर कोईले में 1 रुप्या 1 मेगावाट एनर्जी अगर आप प्लांट लगाते हैं तो 1 रुप्या इंस्टालेशन कास्ट लगती है तो करीब थीन रुप्या हाईडर प्रोजेक्ट हाईडर एलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट में लगती है और करीब 4-5 गुना लगता है नुक्लियर पाउर में Renewable Energy में भी हमारा पैसा जा रहा है आने वाले दिनों में हो सकता ही सस्ता हो जाए जब मास प्रोडक्शन हो तो हम उस दिशा में हैं मोदी को बहुत बहुत धन्यवाद हम देश के प्रतानमंत्री इसको लेके चिंतित हैं कि हम सिफ्ट करें पूरी तरह से लेकिन हमेशा एक इनर्जी मिक्स होता है चुकि अगर एक इनर्जी फेल होगी तो कब से कम दूसरी देश के पहिये को रोकेगी नहीं इसकी बहुत बड़ी ज़रूरत होती है तो आज कोल इनर्जी हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत है और जहां तक पर कैपिटा हमारा कार्बन एमिशन है अभी भी हम इसको चार गुना बढ़ा सकते हैं इंटरनेशनल लेवरेश पे लाने के लिए क्योंकि बाकी देश कर रहे हैं आप चाइना को नहीं रोकते हैं चाइना और अमेरिका जिस तरह से कार्बन एमिशन कर रहे हैं किसी की हिम्मत नहीं पड़ती है रोकने की हमारे प्रधान मंत्री लीडर हैं ये तो बड़ी अच्छी बात है इन्विरान्मेंट कॉस के लिए को चैंपियन कर रहे हैं उनको एवाड भी दिया है ये उनने लेकिन क्या हम कोल छोड़ सकते हैं आज हमारी इनर्जी का 61% कोले से आता है क्या हम इसको छोड़ सकते हैं ये बड़ी अच्छी बात है मोदी जी ने एक पतिग्या की है कि 222 तक हम 227 गीगावाट इनर्जी जनरेट करेंगे रिनिवर्बल इनर्जी से अच्छा प्रयास होगा करना कि ये बिलेगा नहीं अच्छी नहीं हो सकता लेकिन फिर भी एक अच्छा प्रयास है तो ग्रेटा बच्चे वापस जाके स्वीडन में अपने माबाप को कोसो अपने पूर्वजों को कोसो पुर्खों को याद करो ये इन्विरान्मेंट उन्होंने गंदा किया और आज भी कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं इसमें कोई दोराय नहीं है कि आने वाले कुछ दशकों में जिस तरह इन्विरान्मेंट की समस्य हुई है उससे हमें जूजना पड़ेगा लेकिन ये दाई तो किसका है आज एक गरीब मुल्क भारत, पाकिस्तान, भंगलादिस नेपाल इस पे तो आप डबाव डाल रहे हैं लेकिन क्या है वो जो धनाध्य मुरुख है उन्होंने कभी सोचा है कि इन्विरान्मेंट के खराबी कौन कर रहा है कारबन इमिशन कहां से सबसे ज़्यादा हो रहा है और प्रफी व्यक्ति अगर अकला लिया जाएगा तो वो कहां ज़्यादा पढ़ रहा है और तब आप पाएंगे कि अपराधी हम नहीं अमेरिका है पस्चिमी दुनिया है स्वीडन है जहां से ग्रेटा आई थी ग्रेटा बेटे ये इनर्जी का जो तुमने बात किया है ये तुम्हारे भविष्ट को तुम्हारे सपनों को मैंने नहीं बरबात किया तुम्हारे पुर्खों ने किया है और तुम्हारे पिता जी आज भी कर रहे है जाके उनसे लड़ो बजाए हमसे कहने के कर दुम्हारे जिर बात किया है